नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। अब से UDISE plus का कार्य स्टार्ट हो चुका है 2024-25 में। देखिए, सत्र 2023-24 के डाटा को इस बार Progression मॉड्यूल के माध्यम से अध्ययनरत विद्यार्थियों को सत्र 2024-25 में प्रमोट किया जाना है। लेकिन जब भी हम 2024-25 का सत्र खोल रहे हैं तो सभी बच्चों का डाटा देखिए यहाँ शून्य देख रहा है। ये बहुत सम, बहुत बड़ी समस्या आ रही है। आइए इसी समस्या का समाधान करते हैं कि कैसे हमें UDISE plus भरना है और समझते हैं कि क्या, क्या स्टेप्स होंगे UDISE plus को भरने के लिए। देखिए, पूरी प्रक्रिया है भरने का कि सबसे पहला स्टूडेंट स्टूडेंट मॉड्यूल में थ्री स्टेप में कार्य करना होगा। पहला, बच्चों को पिछले सत्र की जानकारी के अनुसार Progression मॉड्यूल से प्रमोट करना। दूसरा, स्कूल में आए नए बच्चों को ऐड या इंपोर्ट मॉड्यूल से करेंगे। और तीसरा, हर बच्चे का GP, EP, SF profile complete करना। देखिए, जब तक हम Progression मॉड्यूल से प्रमोट नहीं करेंगे कोई भी नया बच्चा हमारे स्कूल में ऐड नहीं हो पाएगा। तो सबसे पहला कार्य हमको Progression मॉड्यूल में जाना है और बच्चों को प्रमोट करना है। आइए आगे का प्रोसेस जानते हैं। देखिए, हम UDISE plus पे पहले जाएंगे गूगल से और UDISE plus लिखेंगे। जैसे यहाँ पहला ऑप्शन दिख रहा है UDISE plus का, उसको क्लिक कर देंगे तो ये UDISE plus open हो जाएगा। अब हम नीचे जाएंगे, यहाँ पर सेलेक्ट स्टेट लिखा हुआ है। यहाँ सबसे नीचे जा कर के उत्तर प्रदेश आपको मिल जाएगा। नीचे से पाँचवें पे आप उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट कर लीजिएगा और गो ऑप्शन पे चले जाइएगा। जैसे ही गो ऑप्शन सेलेक्ट हो जाएगा लॉगिन कर देंगे। इसके बाद लॉगिन करने के बाद पेज खुल के आ जाएगा। देखिए, सत्र 2024 और 25 का और 2023-24 का आ गया है। यहाँ आप देख सकते हैं, User are advised to finish the progression activities for 2023-24. To initiate the progression activity, please navigate to current academic year 2024-25 tab, then click on progression activity button located in the left menu. सबसे पहले हमको यहाँ पर 2023-24 का पहले पिछले सत्र से कंप्लीट तो आ, हो ही चुका होगा। 2024-25 जो ऑरेंज कलर का उसको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आ, आ जाएगा ये लिख करके स्कूल के बारे में। तो यहाँ पर आप इसको फिर क्लोज बटन दबा देंगे। अगर मान लीजिए कोई इन्फॉर्मेशन आपको इसमें से गलत दिखती है तो नीचे जाके स्कूल डायरेक्टरी मैनेजमेंट में जा कर के उस इन्फॉर्मेशन को सही भी किया जा सकता है। लेकिन ये सही है तो इसको हम क्लोज बटन दबा देते हैं। देखिए, सारे बच्चों का ज़ीरो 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 दिख रहा है यहाँ पे। आ, इसमें आएगा, इसमें कुछ बच्चों का जो हो चुका होगा सिर्फ उन्हीं बच्चों का दिखेगा। यहाँ पर आते हैं आगे के साइड।
सब ऑप्शन आने के बाद लेफ्ट मेनू में यहाँ progression_activity लिखा हुआ है, इसी को हम क्लिक कर देंगे। कुछ शिक्षक साथियों के साथ प्रॉब्लम आएगी कि लेफ़्ट वाला मेनू बार नहीं दिख रहा है अगर आप मोबाइल से काम कर रहे हैं, और लैपटॉप पे तो सब दिखेगा, लेकिन यहाँ पर आपको इसके लिए करना क्या होगा कि सबसे पहले ये जो बगल में तीन डॉट बने हुए हैं यहाँ आपको जाना है और यहाँ जाने के बाद आपको इसको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे, देखिए क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप साइट कर देंगे, इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपका लैपटॉप मोड पे ये आ जाएगा। तब यहाँ पर आप progression_activity देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, इस चीज़ को सेलेक्ट करेंगे। आ, ये ध्यान रखिएगा, जब हम मोबाइल से काम करेंगे तो लेफ़्ट मेनू बार इसमें नहीं दिखेगा, डेस्क, डेस्कटॉप साइट करने पे ही दिखेगा। तो ये मैंने आपको करके दिखा दिया है। आइए चलते हैं कार्य करने में। यहाँ देखिए प्रोग्रेशन मॉड्यूल खुल के आ गया है। गो बटन पे हम क्लिक कर देंगे। जब गो बटन पे क्लिक कर देंगे तो आपके पास ये ऑप्शन आता है, यहाँ बगल में लिखा हुआ है, देखिए नो डाटा फाउंड दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे आप देखिए, मैं दिखाती हूँ अभी, बगल में सेलेक्ट क्लास और सेलेक्ट सेक्शन दिया हुआ है। इस चीज़ को आप क्लिक कर देंगे, जो भी आपको करना है। जैसे अगर मैं क्लास फाइव को करती हूँ, यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लूँगी क्लास फाइव, और क्लास फाइव करने के बाद सेक्शन, तो ए सेक्शन को करने के बाद गो कर देंगे। अब इसके बाद आपको सारे बच्चे शो होने लगेंगे। आ, देखिए इसमें कुछ नोट दिया हुआ है, the class to be promoted value increase by plus one in comparison to preceding class if promoted with examination and promoted without examination are selected. एक एक करके बच्चों का प्रमोशन करेंगे। अगर दूसरा ऑप्शन है नॉट पास या रिपीटेड है तो डिसकंटिन्यूड बिफोर एग्जामिनेशन को सेलेक्ट करना है। Then the value class to be promoted will be same in preceding class. ठीक है, अगर नहीं करेंगे तो ये सेम क्लास में रह जाएगा। आफ्टर तीसरा ऑप्शन है after updating the finalising the data of each class and section, user should click the finalize button. After that user should move the finalize progression page and click submit button order to complete the progression activity. देखिए बहुत ज़रूरी चीज़ है कि जब भी हम कार्य कंप्लीट कर लेंगे अपने अपने क्लास का फाइनलाइज बटन पे क्लिक करेंगे, लेकिन सबमिट बटन पे नहीं करेंगे, सबसे लास्ट में इसको करना है। अगर इसको कर देंगे तो ये, अ, फाइनल हो जाएगा। तो ह-, हर क्लास का, जैसे क्लास वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके धीरे धीरे एक एक क्लास को फाइनलाइज बटन करना है और उसके बाद फाइनलाइज प्रोग्रेशन पेज पे जाना है और सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है।
जिससे कि progression_activity ख़त्म हो सके। अब आगे हम आते हैं, देखिए इसके नीचे सेलेक्ट क्लास दिया हुआ है, क्लास सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी क्लास आपको करना है, सेक्शन सेलेक्ट कर लीजिए और गो बटन पे जब हम कर देंगे यहाँ, तब जाकर के बच्चों का नाम और सारे डाटाज स्टूडेंट्स का आ जाएगा। यहाँ पर देखिए यूनिक आईडी और स्टूडेंट्स नेम दिए हुए हैं। अब इसको हम आगे के लिए प्रमोट करेंगे। जैसे मैंने क्लास 5 अभी लिया हुआ है, तो क्लास 5 में जब सेलेक्ट करेंगे तो देखिए प्रमोटेड विथ एग्जामिनेशन हम कर देंगे। देखिए इसके बाद परसेंटेज दिया हुआ है यहाँ पर 2023-24 में कितना परसेंट था, तो आप इसमें बच्चे का स्टूडेंट का परसेंटेज भी भर देंगे। कुछ ऑप्शन ही ज़्यादा इसमें अभी नहीं भरना है, इसमें कुछ ही ऑप्शन है, इसको आप कर देंगे। स्कूल डेज़ कितना भरना है, तो 200 जैसे मैक्सिमम 215, 212, उससे कम भी भर सकते हैं। ये बच-, बच्चा रेगुलर था तो 200 तक हमने इसमें भर दिया है। और स्कूलिंग स्टेटस क्या है, तो देखिए left school with TC, without TC. क्यों यहाँ सबसे लास्ट में देखिए जब सब सारा कार्य आप कर लेंगे तो यहाँ अपडेट का बटन दबा देंगे और यहाँ लिख के आ जाएगा student details update successfully, okay button पे कर देंगे। अब इस वो मैंने आपको क्लास 5 का करके दिखाया था जो लेफ्ट हो जाएगा आ, इस प्राइमरी स्कूल से। अगर जूनियर में होगा तो सेम स्कूल लिखेंगे, लेकिन अभी हम थर्ड का भी करके दिखा देते हैं। इसमें दूसरा ऑप्शन स्टार्ट होगा। देखिए सबसे पहले इसमें बच्चे का नाम और यूनिक आईडी फिर आएगा। Progression 2023-24 में हम सेलेक्ट करेंगे, प्रमोटेड विथ एग्जामिनेशन कर देंगे, ठीक। अब इसके बाद 2023-24 में इसका परसेंटेज भर देंगे। परसेंटेज भरने के बाद इस बच्चे को हम आ, स्कूल डेज बता देंगे कि कितने आ, दिन ये स्कूल आई हुई है, तो आप अपने हिसाब से आ, बच्चे का स्टूडेंट का भर लीजिएगा। और स्टेटस यहाँ देखिए, स्टडिंग इन सेम स्कूल या लेफ्ट स्कूल विथ टीसी और विदाउट टीसी। तो अगर ये थर्ड में बच्ची है या सेकंड में बच्ची है तो हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे स्टडिंग इन सेम स्कूल। और सेक्शन 4 में हम क्योंकि 4 में प्रमोट इसको कर रहे हैं तो इसमें ए कर देंगे, ठीक। और इसके बाद देखिए यहाँ पेंडिंग स्टेटस दिखाएगा, ये दिखाएगा। जैसे ही अपडेट करेंगे तो यहाँ पर लिख के आ जाएगा और ये डन दिखाने लगेगा, यानी आपका एक बच्चा जो है वो थर्ड में से प्रमोट होकर के फोर्थ में जा चुका है। इस प्रोसेस को आप पूरे क्लास के लिए कंप्लीट करेंगे और कंप्लीट करने के बाद सबसे नीचे जब आएंगे तब फाइनलाइज बटन पे क्लास के लिए दबा देंगे और सारे स्कूल के जब क्लासेस का सबमिट हो चुका होगा उसके बाद ही करेंगे। कभी-कभी कुछ बच्चों का इसमें कम दिखेगा, वो इसलिए दिखेगा कि जब हम फाइनलाइज सारे बच्चों का कर लेंगे प्रोग्रेशन पीरियड में, तब नए बच्चे जो भी क्लास वन में आएंगे या किसी भी क्लास में नए बच्चों का एडमिशन हुआ होगा तो वो इंपोर्ट मॉड्यूल में ऐड करके उस बच्चों को करना होगा। अगर वो बच्चे क्लास सेकेंड या थर्ड फोर्थ में तो इनको इंपोर्ट करना होगा और क्लास वन के लिए वो एडमिशन करना होगा, ऐड करना होगा। तो उसका मैं फिर से प्रोसेस अगले वीडियो में बताऊंगी। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और कोई भी दिक्कत हो कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।